नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए फटाफट अंदाज में करते हैं खबरों की शुरुआत। बिहार कांग्रेस प्रभारी सह राज्यसभा सांसद शक्ति सिंह गोहिल ने नीतीश कुमार पर बोला हमला, कहा युवाओं को रोजगार देने में विफल रही बिहार सरकार। चुनाव आयोग ने बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर दिया निर्देश, विधानसभा चुनाव में आयुक्तों को मिली अंतर जिला समन्वय की जिम्मेदारी। बिहार बीजेपी के अध्यक्ष संजय जायसवाल का बयान, कहा एकजुट होकर चुनाव लड़ेगी एनडीए, 3/4 बहुमत से होगी जीत। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कोरोना काल में लोगों को जागरूक करने में सोशल मीडिया की रही अहम भूमिका। शनिवार को जीतन राम मांझी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से की मुलाकात, बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर की चर्चा। भाजपा के एमएलसी संजय पासवान का बयान, कहा बराबर सीटों पर चुनाव लड़े जेडीयू और बीजेपी। रालोसपा प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा का दावा, कहा हर सीट पर महागठबंधन की जीत में रालोसपा की होगी भागीदारी। बिहार में बेरोजगारी को लेकर नीतीश सरकार पर बरसे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, बेरोजगारी को चुनावी मुद्दा बनाने का किया इशारा। जदयू के प्रवक्ता संजय सिंह ने तेजस्वी यादव पर साधा निशाना, कहा बिना जानकारी के तेजस्वी यादव दलित हित के फैसले का कर रहे हैं विरोध। तेजस्वी यादव पर जीतन राम मांझी भी हुए हमलावर, कहा सवाल उठाने वालों को नहीं है SC/ST act की जानकारी। भाकपा माओवादी के खिलाफ मुंगेर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, माओवादी के 8 सदस्य के साथ 2 मददगार गिरफ्तार। बड़ी घटना को अंजाम देने पहाड़ पर जुटे थे माओवादी, भारी संख्या में हथियार और गोली बरामद। माओवादी के पास से राइफल, SLR की गोली, मैगजीन, देसी कट्टा, ऑटोमेटिक पिस्टल सहित माओवादी संगठन का लेटर पैड हुआ बरामद। बिहार विधानसभा के मुद्दे पर सुशांत की मौत की हुई एंट्री, भाजपा ने छपवाया स्टिकर, ना भूले हैं ना भूलने देंगे का बनाया स्लोगन। बेगूसराय से भागलपुर लौट रहे एसबीआई बैंक मैनेजर की बिहपुर में गोली मारकर हत्या, बेगूसराय में कार्यरत थे मधेपुरा निवासी अजयंत कुमार चौधरी। बिहपुर बगड़ी रेल ओवरब्रिज के समीप अपराधियों ने घटना को दिया अंजाम, मामले की जांच में जुटी पुलिस। SC/ST case में नामजद आरोपियों को गिरफ्तारी पर भागलपुर मुरारपुर में लोगों ने जमकर किया बवाल, पुलिस पर किया पथराव, NH 80 किया जाम। आक्रोशित लोगों के साथ महिलाओं ने भी आवाज की बुलंद, लाठी डंडे के साथ सड़क पर उतरी दर्जनों महिलाएं। घटना में नाथनगर सीओ सहित इंस्पेक्टर हुए जख्मी, आक्रोशित लोगों ने पुलिस पर फेंका जलता हुआ टायर। पूर्णिया के कैननगर थाना क्षेत्र बेगमपुर गांव में 40 वर्षीय महिला और 13 वर्षीय नाबालिग बेटी के साथ गैंगरेप, पुलिस ने एक को किया गिरफ्तार। पीड़िता ने गांव के ही कासिम को बनाया मुख्य आरोपी, पाक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज, अन्य आरोपी की गिरफ्तारी के लिए सघन छापेमारी जारी। शनिवार को राज्य में 1726 नए कोरोना मरीज की हुई पहचान, बिहार में कोरोना से स्वस्थ होने की दर हुई 88.1%।
शनिवार को राज्य में कोरोना से 9 लोगों ने गंवाई जान। इसके साथ ही राज्य में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़कर हुई 750। राज्य में पिछले 24 घंटे में 1,50,483 लोगों की हुई कोरोना जांच, जिसमें 1,726 मिले संक्रमित। राज्य में अब ऑन डिमांड की जा रही है कोरोना की जांच। भागलपुर मायागंज अस्पताल में ऑक्सीजन सप्लाई बंद होने से 3 कोरोना मरीज की मौत, जबकि अस्पताल प्रबंधक ने एक मरीज की मौत की की पुष्टि। बहरहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए SILK TV. अपने आसपास की खबरों को देखने के लिए SILK TV को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर पेज को फॉलो जरूर करें।